गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज अपना Online Classes का फर्स्ट डे है और फर्स्ट आज मैं आपको अपने जो एट्थ क्लास का सिलेबस है उसमें से ग्रामेटिकल पोर्शन ले रही हूँ। और ग्रामेटिकल पोर्शन में भी अपने सबसे फर्स्ट में जो टॉपिक है डिटर्मिनर्स। डिटर्मिनर्स मैं आपको आज पढ़ाऊँगी। ये आई होप कि ये आपके लिए नया होगा या फिर आपने सेवन्थ या सिक्स्थ में उसको रिपीट किया होगा। डिटर्मिनर्स, डिटर्मिनर्स का जो हिंदी मीनिंग होता है वो होता है निश्चित, यानी कोई भी चीज़ क्या है, फिक्स है, यानी क्या है, एक है, दो है, तीन है, जैसे उसको इंडिकेट करती हो। ओके, वही क्या कहलाएँगे आपकी determiners. Determiners are the words used before the noun. जितने भी डिटर्मिनर्स होते हैं वो हमेशा किसके पहले आते हैं? नाउन के पहले। And these words determine the noun. और यही जो वर्ड्स आते हैं वो डिटरमाइन यानी नाउन को बताते हैं कि नाउन क्या है, निश्चित है या नहीं है, अनिश्चित है, मतलब कितनी है, कैसी है, क्या, कौन है। तो यही चीज़ क्या कहलाती है हमारी? डिटर्मिनर्स कहलाती है। Determiners always come before the noun. जो डिटर्मिनर्स होते हैं वो हमेशा किससे पहले आते हैं? नाउन से पहले आते हैं। यानी डिटर्मिनर्स के बाद नाउन का होना नेसेसरी है। विदाउट नाउन के डिटर्मिनर्स कभी भी नहीं आते हैं। And never change in another form. और इसकी दूसरी क्वालिटी क्या है कि डिटर्मिनर्स कभी भी दूसरी फॉर्म में चेंज नहीं होते। जैसे कि गो वेंट गोन ऐसे चेंज हो गया, या फिर अनदर कोई चीज़ है जैसे हैज़ हैव होते हैं वो हेड में चेंज हो जाते हैं। ऐसे डिटर्मिनर्स कभी भी चेंज नहीं होते और डिटर्मिनर्स कभी भी अकेले नहीं आते हैं। ऑलवेज अपने साथ क्या रखते हैं वो नाउन को रखते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको बता रही हूँ, a dog has a tail. A dog, यहाँ पे डॉग क्या है? नाउन। और इसको डिफाइन किसने किया है? ए ने। यानी यहाँ ए क्या इंडिकेशन कर रहा है कि ये एक कुत्ता है, एक डॉग है ना, हैज ए टेल। अब यहाँ भी इसको डिफाइन कर दिया इसने, a dog has a tail. अब ये ए है डिटर्मिनर और ये नाउन को क्या कर रहा है, डिफाइन कर रहा है कि मतलब डॉग है वो कितने हैं, एक है, दो है, तीन है, चार है। नेक्स्ट सेंटेंस अपना है, these pens are not good. These pens मतलब these, these indicate to pen, pen is here noun. अब पेन है उनकी जो मात्रा बता रहे हैं कि ये क्या है, ये मतलब ये है जो ये पेन, यानी इंडिकेट कर रहे हैं, इशारा कर रहे हैं कि ये क्या है, ये पेन क्या है, अच्छे नहीं है। तो यहाँ पे दीज है वो क्या है हमारा डिटर्मिनर्स है और पेन हमारा नाउन है। यानी नाउन को किसने डिफाइन किया, दीज ने। तो हमारा डिटर्मिनर्स है ये दीज और noun pens.
Some students will pass अब एक अनदर मेरे पास जो सेंटेंस है कि सम स्टूडेंट्स अब यहाँ पर सम है सम वो किसको इंडिकेट कर रहा है? स्टूडेंट को ना। अभी जो देखो, मैंने आपको अभी बताया था इसके अंदर कि जो डिटर्मिनर्स होते हैं, वो कभी भी अकेले नहीं आते। क्या लेके आते हैं? नाउन तो यहाँ पर देखो ए के बाद में नाउन है दीज के बाद में भी नाउन है और सम के बाद में भी नाउन है। जैसे सम स्टूडेंट्स अभी जो सम है ये क्या है मेरा? डिटर्मिनर्स और नाउन हमारे यहाँ कौन हो गया? स्टूडेंट्स हो गया। तो इसमें आपको पता लगा कि डिटर्मिनर्स क्या होते हैं, यानी वो नाउन को इंडिकेट करते हैं। अब इसमें डिटर्मिनर्स ने हमें बता दिया कि इसमें ए डॉग है, इसमें इंडिकेट कर दिया, यानी कि इशारे में बताया है कि ये क्या है हमारे पेन, ये पेन मतलब these pens. और मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि दीज और those always takes always takes plural things, यानी कि यहाँ पर जो कुछ भी आप जो नाउन यूज़ करोगे वहाँ पर प्लूरल आएगा, सिंगुलर नहीं आएगा, क्योंकि दीज और those to indicate plural, so we use noun is plural. Some students will pass, इसके अंदर देखो आप सम यानी कुछ स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर कुछ कुछ क्या इंडिकेट किया है, यानी बताया है तो है स्टूडेंट्स क्या है, कुछ है। तो ये सब चीज़ें क्या कहलाती हैं, यानी जो नाउन को इंडिकेट करते हैं वो सब क्या है, डिटर्मिनर्स। यहाँ तक आपको I hope कि समझ में आ गया होगा। एक बार फिर रिपीट कर लेते हैं। Determiners are the words used before the noun and these word determine the noun. मतलब जितने जितने भी ये जो वर्ड्स होते हैं जो नाउन के पहले लगते हैं, यानी नाउन को इंडिकेट करते हैं, बताते हैं, वो सारे क्या होते हैं, डिटर्मिनर्स होते हैं। अब डिटर्मिनर्स होते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं, वो तो पांच होते हैं, बट ये पार्ट्स यानी इनके पार्ट्स कितने हैं, ये थ्री पार्ट्स के होते हैं। पहले प्री डिटर्मिनर्स यानी कि जो पहले लगते हैं, सेंट्रल जो बीच में आते हैं, और पोस्ट यानी जो कि बाद में आते हैं। प्री डिटर्मिनर्स कौन कौन से होते हैं, what, all, such, both, once, twice, thrice. And central वाले ऑल आर्टिकल्स यानी जितने भी आर्टिकल्स होते हैं वो इसके अंदर आते हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव आते हैं, पजेसिव एडजेक्टिव आता है, क्वांटिफर्स आते हैं, और जो डब्ल्यू एच वर्ड्स होते हैं वो भी इसमें आते हैं। और नेक्स्ट है हमारा पोस्ट डिटर्मिनर्स, इसमें आते हैं न्यूमरल। न्यूमरल होते हैं वो डेफिनेट भी होते हैं, इनडेफिनेट और डिस्ट्रीब्यूटिव होते हैं। ये हमारे सारे क्या हैं, डिटर्मिनर्स हैं। ओके, आज इतना ही। नेक्स्ट मैं अगले वीडियो में डिफाइन करवाऊँगी और आपको होमवर्क भी दूँगी इसके लिए, लेकिन सबसे पहले आप इसको अच्छे से अपनी नोट्स में उतार लेना, एक फेयर नोटबुक में, और आफ्टर देन मैं अपना नेक्स्ट वाला वीडियो अपलोड करूँगी, उसमें आप करना। Okay, thank you for this class, bye.